तो आज मैं लेकर आया हूँ Astra सीरीज़ वाली ना दो पोर्टेबल soundbar, एक है ट्वेंटी और एक है थर्टी। दोनों ही ना सेम रेंज में आते हैं, मतलब आठ सौ नौ सौ रुपये तक ना आपको ये दोनों मिल जाएंगे। तो आज ना हम इसका comparison करेंगे। ये है Astra 30, ऐसा कुछ इसका शेप मिल जाता है और साइज़ आप देख रहे हैं ना, ऐसा कुछ आता है। ये इन्होंने ना 14 वैट में लॉन्च कर दिया है, मतलब अभी लेटेस्ट है, जो कि पुराना मतलब Astra 20 है ना, ये ना 10 वैट output के साथ आता था। और इसका शेप आप देख रहे हैं ना, थोड़ा सा लंबा है और ये वेट में ना ये थोड़ा ज़्यादा है। पुराना स्पीकर है ना तो इसमें वेट ज़्यादा है और इसमें वेट कम है। तो फर्स्ट पॉइंट है ब्लूटूथ। तो ब्लूटूथ 5.0 की टेक्नोलॉजी ना आपको Astra 20 में मिल जाती है, ऐसे करके उन्होंने 5.0 की टेक्नोलॉजी, और इसमें आपको ना 5.3 की टेक्नोलॉजी आपको यहाँ पर दिख रहा है ना, मतलब लेटेस्ट स्पीकर है ना। तो नेक्स्ट पॉइंट है बैटरी बैकअप। वैसे तो कितने एम एच की बैटरी है ना वो उन्होंने इसमें लिखा नहीं है, लेकिन इसमें आपको ना 10 आवर्स तक का बैकअप मिल जाता है, ऐसा वो क्लेम करती है। और इसमें ना 12 आवर्स तक का। वैसे बॉक्स पे तो ना बहुत ज़्यादा कुछ लिखा है, यहाँ पर लिखा है स्टार लिखा है। जैसे आप अगर पीछे फ्लिप करते हो ना यहाँ पर और यहाँ पर आप देखिए एट 50% वॉल्यूम, मतलब ये मार्केटिंग स्ट्रेटेजी होने की वजह से ना 5 आवर्स और 6 आवर्स आप पकड़ लीजिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है कनेक्टिविटी। वैसे कनेक्टिविटी में ना आपको दोनों में ही सेम चीज़ें मिल जाती है। आपको यहाँ पर दिख रहा है मेमोरी कार्ड लगा सकते हो, यूएसबी ड्राइव, ऑक्स है और फिजिकल ऑन ऑफ बटन भी इसमें मिल जाता है। और ना माइक्रो यूएसबी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, जो कि ना Astra 30 में ना आपको टाइप सी मिल जाता है। आपको मैं दिखा देता हूँ, सारे ना पोर्ट आपको मिल जाते हैं, लेकिन टाइप सी मिल जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है एडवांस फीचर्स, मतलब कौन से कौन से एडवांस फीचर्स ना आपको दोनों में मिल जाते हैं ना, अभी हम डिस्कस करेंगे। वैसे बहुत सारे फीचर्स ना आपको दोनों में सेम मिल जाते हैं। यहाँ पर आप देख लीजिएगा कॉल फंक्शन, एफएम रेडियो इसमें मिल जाता है। एफएम रेडियो कैसे कनेक्ट करना है ना वो मैंने आई बटन पे समझा दिया है। बहुत सारे लोगों को ना ये पता ही नहीं चलता कि एफएम कैसे एक्टिव करें, तो वो आप ना आई बटन पे वीडियो देख लीजिएगा। उसके बाद आपको ना टी डब्ल्यू एस भी मिल जाता है, मतलब बहुत सारे फीचर्स आपको सेम मिल जाते हैं। ये तीनों फीचर ना आपको दोनों में ही मिल जाते हैं। तो लास्ट पॉइंट है sound quality. इसके बाद ना हम करेंगे साउंड टेस्ट, दोनों को ही कंपेयर करके देखेंगे कि किसकी sound output ना बहुत ही अच्छी है। और आप हेडफोन पहन लीजिएगा ताकि आपको भी ना क्वालिटी समझ में आएगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा यार, बहुत सारे लोग जो सब्सक्राइब नहीं करते, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और प्रोडक्ट के डिटेल्स ना आपको सारे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।
कैसा लगा आपको साउंड टेस्ट? तो कौन है क्लियर विनर? Astra 30 ये क्लियर विनर है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी है इसकी। वोकल्स और ट्रेबल ना अच्छे से मैनेज करता है और बहुत ही क्लियर है। और बेस वाले गाने भी ना आप इसमें बजाओगे ना तो हंड्रेड परसेंट पे ना ये नहीं फटेगा। मतलब लेटेस्ट स्पीकर है ना तो ड्राइवर्स भी बहुत ही अच्छे उन्होंने यूज किए हैं। और डिज़ाइन भी आप देख रहे हैं ना, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है। और पकड़ने में भी मतलब थोड़ा सा कॉम्पैक्ट लगता है, आप इसको कैरी भी कर सकते हो। डिज़ाइन के मामले में भी ना ये क्लियर विनर है। और दूसरी तरफ Astra 20 है ना, ये हंड्रेड परसेंट पे ना फटता है। मतलब पुराना स्पीकर होने के बाद ना उन्होंने इसको ना अपडेट नहीं किया, वैसा का वैसा ही है। और थोड़ा सा हेवी है, कॉम्पैक्ट तो है ही नहीं। तो आप इसको ना बिल्कुल भी कंसिडर मत कीजिएगा। वोकल्स थोड़े से कमज़ोर है या फिर ऐसा लगता है कि क्लियर नहीं है, फटते हैं। ट्रेबल और बेस वाले गाने बजाओगे ना तो आप ना बहुत ज़्यादा परेशान हो जाओगे। आपको अगर ना दोनों का ही टीयर डाउन वीडियो देखना है ना तो मैंने आई बटन पे डाल दिया है, दोनों का ही आपको मिल जाएगा। मैंने इसको ओपन करके दिखाया है कि अंदर आपको ना कितने वाट के स्पीकर्स और क्या-क्या मिल जाते हैं। और बैटरी भी ना आपको वहाँ पर पता चल जाएगी कितने एम एच की दे दी है। तो इसको ना बिल्कुल भी कंसिडर मत कीजिएगा, ये ना बहुत ही अच्छी क्वालिटी वाला है। हंड्रेड परसेंट पे बेस वाले गाने भी ना आप इसमें बजा सकते हो। तो मेरी तरफ से ना यह है रिकमेंडेड। और इसी के साथ ना मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए यार, बहुत सारे लोग जो सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब कर दीजिए यार। और मेरे प्रोडक्ट लिंक से ही ना ये बाय कर दीजिएगा ताकि मुझे भी ना थोड़ा बहुत शेयर मिल जाए। और एक लाइक भी कर दीजिएगा और इस प्रोडक्ट के सारे डिटेल्स ना आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।